हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel marine world में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको steel authority of India limited SAIL में जॉब कैसे पाएं और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, steel authority of India limited SAIL Bharat की एक top public sector steel manufacturing company है। ये company iron and steel का सामान तैयार करती है। इस आयरन एंड स्टील कंपनी में लाखों इंजीनियर, ऑफिसर्स और एम्प्लॉयज़ कार्यरत हैं। दोस्तों, सेल हर साल ज़रूरत के अनुसार अलग अलग वैकेंट पोस्ट पर भर्ती निकालती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सेल में जॉब कैसे पाएं, सेल में जॉब पाने के लिए क्या करें, सेल SAIL Employees की सैलरी कितनी होती है, इससे जुड़ी तमाम जानकारी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में दूंगा, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, सेल यानी कि steel authority of India limited Bharat की एक top public sector steel iron and steel manufacturing company है। सेल का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। दोस्तों, ये company iron and steel का सामान तैयार करती है। इस कंपनी में domestic manufacturing, engineering, electricity, railway, automobiles, security industries और एक्सपोर्ट मार्केट में बिक्री के लिए स्टील तैयार करती है। दोस्तों, steel authority of India limited company Bharat के अलग अलग राज्यों में अपने बिजनेस को ऑपरेट करती है, जैसे कि SAIL Bhilai Chhattisgarh, SAIL Rourkela Orissa, SAIL Durgapur Paschim Bengal, SAIL Bokaro Jharkhand और सेल बर्नपुर बर्नपुर आसनसोल पश्चिम बंगाल में पांच integrated iron and steel plant का संचालन करती है और सेलम तमिलनाडु, दुर्गापति दुर्गापुर और भद्रावती चंद्रपुर महाराष्ट्र में तीन अलग अलग अन्य special iron and steel plant को ऑपरेट करती है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि सेल में जॉब पाने के लिए क्या करें। दोस्तों, सेल में जॉब पाने के लिए सबसे पहले आप बारहवीं कक्षा पास करें। उसके बाद आप किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई डिप्लोमा कोर्स करें या फिर आप किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से इंजीनियरिंग कोर्स बीटेक या एमटेक या फिर मैनेजमेंट कोर्स एमबीए करें। दोस्तों, अगर आप मेडिकल के क्षेत्र में आप इंटरेस्ट रखते हैं तो आप एमबीबीएस या फिर नर्सिंग कोर्स एएनएम या जीएनएम या एमबीएसएस कोर्स कर सकते हैं। उसके बाद आपको सेल में जॉब करने के लिए अप्लाई करना होगा। दोस्तों, समय समय पर सेल अलग अलग पदों की भर्ती के लिए जॉब नोटिफिकेशन जारी करती है। जब सेल रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकलती है उस समय आप अपनी एजुकेशनल qualification से रिलेटेड पोस्ट के लिए अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद आपको रिटेन एग्ज़ाम पास करना होगा और इंटरव्यू आपको पास करना होगा, क्योंकि सेल रिटेन एग्ज़ाम और इंटरव्यू के माध्यम से वैकेंट पदों की भर्ती करती है।
दोस्तों, बात करें सेल में जॉब पाने के लिए क्वालिफिकेशंस की, तो दोस्तों इसके लिए कैंडिडेट किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा पास किया हुआ होना चाहिए और किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई डिप्लोमा कोर्स किया हुआ होना चाहिए, या फिर कैंडिडेट किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी या कॉलेज से इंजीनियरिंग कोर्स, बीटेक या एमटेक या एमबीए कोर्स या फिर MBBS, GNM, BSc nursing, D pharma या बी फार्मा कोर्स किया हुआ होना चाहिए। दोस्तों, डाटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले कैंडिडेट पीजीडीसीए कोर्स किए हुए होने चाहिए। कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट से संबंधित एजुकेशनल qualification कैंडिडेट के पास होनी चाहिए, तभी आप सेल में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें सेल में जॉब पाने के लिए age limit की, तो दोस्तों कैंडिडेट की मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम 35 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स को सरकार के द्वारा मैक्सिमम age limit में कैटेगरी वाइज कुछ छूट दी जाती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि सेल में जॉब कैसे पाएं। दोस्तों, सेल में जॉब पाने के लिए सबसे पहले आप किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं कक्षा पास करें। उसके बाद आप किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई या बीटेक या एमटेक या फिर MBA, MBBS, GNM, D pharma, B pharma या पीजीडीसीए कोर्स करें। दोस्तों, जिस पोस्ट की जॉब पाना चाहते हैं उस पोस्ट से संबंधित आपको कोर्स करना होगा। दोस्तों, उसके बाद सेल यानी कि steel authority of India limited में जॉब के लिए आपको अप्लाई करना होगा। दोस्तों, समय समय पर सेल वैकेंट पोस्ट की भर्ती के लिए सेल रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी करती है। जब सेल जॉब की नोटिफिकेशन निकालती है, जॉब की एप्लीकेशन निकलती है, उस समय आपको अप्लाई करना होगा। दोस्तों, आप सेल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद आपका रिटन एग्जाम होगा जिसे आपको पास करना होगा। रिटन एग्जाम के बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू और टेक्निकल इंटरव्यू होगा। टेक्निकल इंटरव्यू केवल टेक्निकल पोस्ट के लिए होती है। दोस्तों, इंटरव्यू पास करने के बाद आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन प्रोसेस पूरा होने के बाद आपका ट्रेनिंग होगा। उसके बाद आपको रिलेटेड पोस्ट पर नियुक्त किया जाएगा। दोस्तों, SAIL Employees की सैलरी डेढ़ लाख रुपए से लेकर तीस लाख साठ हज़ार रुपये सालाना तक होती है। सैलरी के अलावा इन्हें महंगाई भत्ता, आवास भत्ता आदि अन्य भत्ते दिए जाते हैं। दोस्तों, अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग सैलरी निर्धारित होती है। सेल सभी पोस्ट के एम्प्लॉयज़ को अलग-अलग सैलरी देती है। दोस्तों, रिटन एग्जाम, टेक्निकल इंटरव्यू या पर्सनल इंटरव्यू के द्वारा सेल में जॉब मिलती है। एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा होने के बाद सेल कैंडिडेट के सिलेक्शन के लिए रिटन एग्जाम आयोजित करती है। उसके बाद रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट को फिर इंटरव्यू के लिए बुलाती है। टेक्निकल पोस्ट में सिलेक्शन के लिए टेक्निकल इंटरव्यू भी लेती है। इंटरव्यू क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है और सिलेक्टेड कैंडिडेट को रिलेटेड पोस्ट पर नियुक्त किया जाता है। दोस्तों, इसके अलावे गेट एग्ज़ाम के स्कोर के आधार पर भी सेल में जॉब मिलता है। अगर किसी कैंडिडेट का गेट एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर है और वो सेल में जॉब पाना चाहता है तो गेट स्कोर के माध्यम से भी सेल में जॉब पा सकता है। दोस्तों, गेट क्वालिफाइड कैंडिडेट का सिलेक्शन गेट स्कोर और इंटरव्यू के द्वारा होता है।
आप गेट में अच्छा स्कोर प्राप्त करके सेल में जॉब पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि सेल में जॉब कैसे पाएं और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।